Dear students, आज हम 9th class का question number 7 कर लेते हैं Question number 7 है AB रेखा पर बाहर दिये बिंदू C से लंब खिंचो AB रेखा है, इसके बाहर दिया है बिंदू C और इससे पहले वाले question में भी same ऐसा ही था AB रेखा के बाहर बिंदू C दिया हो था तो यहां भी वैसे ही है, बिंदू C बाहर दिया है तो अंतर क्या है, अगले में आगे कहा गया था इस पीछे वाले question में, कि जबकि बिंदू C रे पर बाहर दिया हो सीरे पर बाहर दिया हो, मतलब रेखा के सीरे पर यहां बाहर दिया है अब क्या गए आगे है, कि बंदु C जो है, वो रेखा AB की सीमा के बाहर है, सीमा कहा होई, यहां देखें आप, रेखा AB कहां से कहहां तक है, यहां से लिखा है, यहां तक, यह लिखा हो अभी, इस से आगे आप इसको dotted पा रहे हैं, तो मतलब B पर इस A बिरेखा की सीमा खत्म हो जाती है और इस से आगे इसकी सीमा नहीं है तो यह जो C बिंदू दिया है यह इसकी सीमा के बाहर दिया हुआ है यहां बाहर ठीक है आईए इसको शुरू करते है यह हो गया question number 7 और हम रेखा लेते हैं एक यह होगी और इसको नाम देंगे हम थोड़ा इसको इरेज कर लेते हैं अब क्या करेंगे इसकी सीमा को थोड़ा सा बढ़ाएंगे हम बाहर को dotted यह हमने इस लाइन को dotted बढ़ा दिया इदर को अब यह जो यह है dotted वारी line यह इसकी a भी रेखा की सीमा नहीं है तो यहां पर हम इस dotted रेखा के ऊपर यहां बिंदू c लगा देते हैं अपनी मर्जी से अब पिछले ही प्रेशन की तरह अब इसको हम पिछले प्रेशन की तरह बिंदू a पर परकार रखेंगे और c तक खोलेंगे और यह हो गया यह चाप लगाई हमने ठीक है अब a से परकार उठाएंगे और b पर रखेंगे ठीक है और फिर से बिंदू c तक खोलेंगे ऐसे यह हो गया उपर c और नीचे हो गया d यह हो गया बिंदू o यह हो गया धी क्योँ प्रश्यों प्रशा इस्थ नसे कहिए आप इसन से रखेंगे आप लिएकार आप